इवी चालक को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबाएं और इलेक्रिक वीकल्स की जानकारी पाएं नमस्कार दोस्तों मैं आज शीश और स्वागत आपका इवी चालक दें तो फ्रेंस आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जून के महीने में किस किस कमपनी ने अपने इलेक्रिक टू वीलर को कितना कितना बेका है जून के जो सेल्स फिगर हैं वो काफी जाता चौकाने वाले हैं क्योंकि इसमें काफी जाता उतार चड़ावाएं हैं कई companies ऐसी हैं जिन्होंने अपने पुरानी position को फिर से हांसिल कर लिया है और कई companies ऐसी हैं जो की एक-एक step करके अपनी position को सुधार रही है और कई companies ऐसी हैं जिनकी position में लगातार गिरावट देखने को मिल रहे हैं तो exactly sales figure के हिसाब से कौन-कौन सी company किस-किस position पर आई हैं जानने के लिए देखते रहे हैं तो friends बात कर लेते हैं सबसे पहले 10th position पर आने वाली company की तो 10th position पर आई है banaling तो banaling ने जून के महिने में 954 units को बेका है वहीं पर मई के महिने में उन्होंने 792 units को बेका था इसकी जो sales figure है उसमें 20% की बढ़त देखने को मिली है लेकिन जो इसकी position है वो एक पाइदान नीचे आ गई है मई के महिने में 9th position पर थी जून के महिने में 10th position पर आई है 9th position पर आई है pure EV अब जो इसकी position है वो लगातर घटती जा रही है जून के महिने में इसने 1125 units को बेका है वहीं मई के महिने में 1466 units को बेका था इसकी sales में बाहरी गिरावट देखने को मिली है 23.2% की और जुसकी position है वो लगातर घट ही रही है मई के महिने में 8th position पर थी और April के महिने में 6th position पर थी अब ये 6th से 9th position पर आ गई है जून में एट पॉजिशन पर आती है बजाज कंपनी बजाज ने जून में 1781 युनिट्स को बेखा है महीं पर मई में उसने 1715 युनिट्स को बेखा था जिसकी सेल्स फिगरेप्स में काफी जादा फरक नहीं आया लेकिन इसमें 1.7% का इजाफा देखने को मिला है जून में जो इसकी सेवंथ पोजिशन पर आ गाई है जून के महीने में इन्होंने 1936 युनिट्स को बेखा है महीं मही के महीने में इनहोंने सिरफ 442 यूनिट को बेखा था इस हिसाब से इसकी सेंस फिगर में सबसे ज्यादा उच्छाल देखने को मिला है 338 परजेंट का अब सिक्स पोजिशन पर आ गई है वहीं पर मई में इसने 1584 यूनिट को बेखा था इस हिसाब से इसकी जो सेल्स फिगर है उस पर भी अच्छा खासा उच्छाल देखने को मिला है 52.7% का फिफ्थ पोजिशन पर फिर से आ गई है एथर एथर ने पिछले मई ने अपनी पोजिशन को इंप्रूफ किया था यह पर फिर से फिफ्थ पोजिशन पर आ गई है जून में इन्होंने 3797 यूनिट को बेखा है वहीं पर मई में इन्होंने 3322 यूनिट को बेखा था इसकी सेल्स फिगर में 14.3% का इजाफा तो देखने को मिला है लेकिन इसकी जो पोजिशन वो घट गई है अब बात करते हैं पोजिशन पर आने वाली कंपनी की जो की है ओला इलेक्ट्रिक जी हां आपने सही सुना ओला इलेक्ट्रिक यह फोर्थ पोजिशन पर आ गई है इसकी जो पोजिशन है वो काफी ज्यादा डाउन होती जा रही है कभी यह कंपनी राज किया करती थी नंबर वन पोजिशन प को बेगा था एक ठाइम था जब इसकी दस से बाराजार यूनिट अराम से बिग जाते थी इसे साब से इसकी जो सेल्स विगर है उसमें 36.3 परसेंट की गिरावट देखने को मिली है हो सकता है जो लगाता है प्रॉब्लम सा रही है जो पहले इसमें आग लगने काफी अच्छा स्कूटर है आज भी उसकी स्पैसिफिकेशन से वह अन बीटेबल है जिस प्राइस सेग्मेंट में वह आता है उसमें काफी अच्छी आफरिंग है वह कंपनी की तरफ से अगर आपके पास भी ओला स्वन प्रो है तो कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके प्रवॉशन प्रंप कर रही है पिछले मही ने फिफ्ट पौजिशन पर चली गई थी अब फिर से इंप्रूब करके थर्ड पॉशिन पर आ गई है जून के महीने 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 महीन उने अठथाईस सो पचास यूनिट को वेगा था इसके सेल्स विगर में काफी अच्छा अब ये जून में second position पे आ गई है जून के महीने में इनोंने 6534 unit को बेका है महीपे मई के महीने में इनोंने 5849 unit को बेका था इनकी sales figure में 11.9% का सुधार देखने को मिला है अब बात करते हैं number one position पे आने वाली company की जी हाँ वो है Okinawa Okinawa इस बार भी number one position पे आई है पेशली बार भी number one position पे थी और April में ये थी number three position पे Okinawa ने जून में 7976 unit को बेका है वहीं पे मई में इनोंने 902 unit को बेका था इसकी जो sales figure हैं उसमें गिरावट देखने को मिली है 25% की लेकिन जो इसकी position है वो एक number पे ही बरकरार है Okinawa की sales figure चिंता जनक है क्योंकि ओला की sales figure है वो काफी ज्यादा down हो गई है इस वज़े से Okinawa number one पे अगर उसकी sales figure down नहीं होती तो हो जाकता था Okinawa एक number से खिसके दो number पे आ जाती तो Okinawa note out बहुत अच्छी company है और काफी ज्यादा अच्छा कर रही है तो यहाँ पे Okinawa को अपने sales figure को और ज्यादा इंप्रूव करने की ज़रुत है क्योंकि Okinawa के पास काफी अच्छी खासी range है सभी प्रकार के electric scooters की तो friends इस वीडियो में इतना ही ताकि आगे आने वली वीडियो की updates आपको मिल जाए तो friends मिलते है नेक्ष वीडियो में तब तक के लिए show green and go green